आज है 10 अप्रैल, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ईपीएफ की जो पासबुक है, पासबुक का एक नया अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए क्या अपडेट है आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं ईपीएफ की ऑफिशियल साइट पर आ चुका हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं ई पासबुक। जैसे ई पासबुक पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है सर्विस अनेबल और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है the server is temporarily unable to service your request due to maintenance down time और capacity problem, please try again later. जैसे कि आप अपना PF Passbook पर अपना बैलेंस को चेक करने जा रहे हो तो आपको ये वाला एरर मैसेज देखने को मिल रहा है। और ईपीएफ का जो सर्वर है, सर्वर में टेम्पोरली अनेबल है, जो आपकी सर्विस रिक्वेस्ट है अभी मेंटेनेंस प्रॉब्लम है। मेंटेनेंस जो मेंटेनेंस प्रॉब्लम की वजह से जो आप अपना पीएफ बैलेंस को चेक नहीं कर पा रहे हो। यहाँ पर बता रहा है कि कैपेसिटी प्रॉब्लम है। ईपीएफ का जो सर्वर है, सर्वर में जो कैपेसिटी है, कैपेसिटी की प्रॉब्लम है टेम्पोररी। तो यहाँ पर ईपीएफ ने फिक्स टाइम नहीं बताया कब आप अपना पीएफ बैलेंस को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी आपको ये मैसेज देखने को मिल रहा है। और दूसरा यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर गूगल पर जाकर मैंने सर्च किया हूँ PF Passbook, तो यहाँ पर मेंबर पासबुक पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पर फेस जो है अपना रिफ्रेश हो रहा है। तो यहाँ पर अपना UAN number, password, captcha enter कर लेते हैं। नेक्स्ट साइन इन पर क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर हमारा पासबुक जो है यहाँ पर ओपनिंग हो रहा है, लोडिंग हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना पासबुक जो है यहाँ पर ओपन हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना पीएफ बैलेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन आप पीएफ का ऑफिशियल जो साइट है ईपीएफओ सर्च करने के बाद वहाँ पर आप अपना पीएफ का जो बैलेंस है आप चेक नहीं कर पा रहे हो। तो ये जो प्रॉब्लम आ रहा था, आप अपना PF Passbook में अपना बैलेंस को चेक नहीं कर पा रहा था, वो 9 अप्रैल से शाम से ये प्रॉब्लम आ रहा था। लेकिन अभी कभी कभी ओपन हो रहा है, कभी ओपन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई सा भी ब्राउजर ओपन करने के बाद अगर आप सर्च करते हो पीएफ पासबुक, तो पासबुक सर्च करने के बाद इस तरीके से अपना UAN number, password, captcha enter करके आप अपना पासबुक का जो बैलेंस है आप चेक कर सकते हैं। काफ़ी सारा पीएफ मेंबर्स को जो प्रॉब्लम आ रहा था, अपना PF Passbook चेक नहीं कर पा रहा था, तो अभी आप चेक कर सकते हैं। और कभी-कभी आपको प्रॉब्लम भी आ सकते हैं। और साथ में आप उमंग एप्लीकेशन से भी अपना पीएफ पासबुक को चेक कर सकते हैं, पीएफ बैलेंस को चेक कर सकते हैं। तो सो यही एक जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करना था। I hope जानकारी आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।